लैट्रिन की जगह से जब खून निकलता है तो ये बहुत ही परेशान करने वाली, डराने वाली समस्या होती है। पहली बार जब ऐसा होता है तो पेशेंट डर जाते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता है कि ये क्यों हो रहा है, क्या इसका कारण है। लैट्रिन के रास्ते से जब खून निकलता है तो उसे हम कहते हैं खूनी बवासीर। बहुत सारे कारण खून निकलने के हो सकते हैं, लेकिन बवासीर में यह समस्या आम देखी जाती है, जिसे Bleeding हिमोरॉइड्स कहते हैं या फिर bleedingpiles भी कहते हैं। क्या होता है जब लैट्रिन की जगह की नसें सूज जाती है या फिर जब इंटरनल हिमोरॉइड्स होता है, ये देखिए, यानी कि अंदरूनी बवासीर जब होता है और जब नसें फूल जाती है, सूजन वहां पे आ जाती है और इन्फ्लामेशन हो जाता है, और बोवेल मूवमेंट की वजह से या लैट्रिन की जगह पर प्रेशर आने की वजह से ये जो नसें होती है ये रप्चर हो जाती है, फूट जाती है। कभी-कभी ये खून पिचकारी जैसा निकलता है। ये जो खून निकलता है ये कभी बहुत ही डार्क लाल रंग का होता है और इसकी वजह से पेशेंट डर भी जाते हैं। सो ये खूनी बवासीर क्यों होता है और क्या इसके घरेलू इलाज आपने करने चाहिए, यही इस व्हिडिओ में हम जानने वाले हैं। इसीलिए अगर आपको पाइल्स फिशर या फिस्टुला की समस्या है तो ये व्हिडिओ आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एक एक बात को ध्यान से समझिए, ध्यान से देखिए और इसके उपायों के ऊपर भी काम आपको करना है। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी पे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो तुरंत नीचे जो बटन है उसे दबा दीजिए ताकि नए और अच्छे वीडियोस सबसे पहले आप देख सकें और आपके एक क्लिक से मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है। सो खूनी बवासीर होता क्यों है? देखिए, खूनी बवासीर में बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट होता है, पेशेंट को परेशानी होने लगती है, खून तो निकलता ही है, साथ में दर्द भी होता है, बैठने में दिक्कत होती है, काम करने में दिक्कत होती है और पेशेंट इससे परेशान हो जाता है। तो होता क्यों है ये खूनी बवासीर, इसे पहले समझते हैं और फिर जानेंगे इसके चार घरेलू उपायों के बारे में। मुख्य कारणों में सबसे पहला कारण होता है कब्ज। जी हाँ, लंबे समय तक अगर आपको कंस्टिपेशन है, कब्ज है, तो क्या होगा, आपके लैट्रिन की जगह पर प्रेशर बन जाएगा और प्रेशर बनने की वजह से या लैट्रिन हार्ड होने की वजह से, सख्त होने की वजह से अंदर की नसें और बाहर की नसें जो फूली हुई होती है, लैट्रिन जब आपका हार्ड आता है, जब प्रेशर उसके ऊपर बनता है तो ये नसें फट सकती है और जिसकी वजह से ब्लड निकलता है, खून निकलता है और इसीलिए कब्ज़ का इलाज कराना बहुत ज़रूरी है। दूसरा इसका मुख्य कारण होता है बहुत देर तक बैठे रहना, अधिक समय तक बैठे रहना। काम के सिलसिले में हम लोग बहुत देर तक चेयर पर बैठते हैं, जिसकी वजह से आपके आंतड़ियों की मूवमेंट स्लो हो जाती है। पेरिस्टालसिस जो है वो स्लो होने की वजह से कब्ज़ की समस्या बनती है और जिसकी वजह से आपको ये पाइल्स की समस्या हो सकती है। तीसरा मुख्य कारण होता है प्रेगनेंसी। जी हाँ, जब प्रेगनेंसी के समय पेट पे भार बढ़ जाता है, इसके कारण भी खूनी बवासीर की संभावना बढ़ जाती है। चौथा कारण है कुछ आदतें, जैसे अल्कोहल है, तंबाकू है, इसका अगर ज़्यादा सेवन आप करते हैं तो आपको खूनी बवासीर की समस्या हो सकती है। काफ़ी और भी कारण है, उसके लिए मेरे काफ़ी वीडियोज़ है। आप Sital Tongase पाइल्स लिखिए, ये देखिए काफ़ी वीडियोज़ है, उस पर आपको और कारणों के बारे में भी पता चलेगा ताकि आप समझ सके कि आपके बवासीर का कारण है क्या।
चलिए अब जानते हैं चार ज़बरदस्त घरेलू उपायों के बारे में, लेकिन याद रखिए उसके पहले निदान कराना बहुत ज़रूरी है। आपको पाइल्स है, फिशर है, फिस्टुला है, कौन सी समस्या है, किस वजह से हुई है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर मिलिए। होम्योपैथी में बहुत ही अच्छी दवाइयाँ हैं, बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है, जिससे बिना ऑपरेशन भी पाइल्स की समस्या, खूनी बवासीर की समस्या, फिशर की समस्या पूरी तरह से ठीक हो सकती है। आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं, मेरा नंबर मैंने नीचे दिया है। तो चलिए जानते हैं चार घरेलू उपाय, आपने करना क्या चाहिए। सबसे पहला उपाय है एलोवेरा जेल। जी हाँ, आपने क्या करना चाहिए, अगर आपके पास एलोवेरा अवेलेबल है या फिर आपके पास एलोवेरा जेल है तो आपने लैट्रिन की जगह पर इसे अप्लाई करना शुरू कर देना है। दिन में दो बार आप इसे लगा सकते हैं। खूनी बवासीर में ये बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। ज़्यादातर केसेस में देखा गया है जब लैट्रिन की जगह ड्राई हो जाती है, सूखी हो जाती है, उसकी वजह से बहुत जल्दी वो फट सकती है और जहाँ से खून निकल सकता है, बहुत जल्दी वेसल्स जो होती है, खून की नसें जो होती है, फट सकती है। और इसीलिए अगर आप एलोवेरा जेल लगाते हैं तो आपको बहुत आराम होगा। आपको अगर तकलीफ भी है तो आज से ही जेल लगाना शुरू करिए। आप सुबह और शाम दोनों वक्त ही कर सकते हैं। एलोवेरा जेल से सूजन कम हो जाएगी, खून आना बंद हो जाएगा और आपकी तकलीफ भी कम हो जाएगी। अब जानते हैं दूसरा ज़बरदस्त उपाय। जी हाँ, ये भी बहुत ही फायदेमंद उपाय साबित होता है। और दूसरा उपाय है सेब का सिरका। जी हाँ, एक या दो चम्मच सेब का सिरका आपको सुबह और शाम दो बार लेना है। कैसे लेंगे? एक गिलास गर्म गुनगुना पानी लीजिए, उसमें एक या दो चम्मच सेब का सिरका डालिए और भूखे पेट आपने इसे लेना है। सो सुबह भी आप ले सकते हैं खाने से पहले और शाम को भी आप खाने से पहले इसे ले सकते हैं। इसका भी बहुत अच्छा फ़ायदा काफ़ी पेशेंट्स में देखा गया है। खूनी बवासीर में खून कम करने के लिए यह बहुत ही फायदेमंद सिद्ध होता है। चलिए अब जानते हैं तीसरा घरेलू नुस्खा, त्रिफला चूर्ण और घी। एक चम्मच त्रिफला चूर्ण को एक चम्मच घी के साथ आपने मिलाना है और रोज़ाना इसे आपने सेवन करना है। आपको रात के समय सोने से पहले इसे सेवन करना है। इसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा, आपका डाइजेशन भी अच्छा हो जाएगा, पेट भी साफ हो जाएगा। चौथा आखिरी लेकिन सबसे महत्वपूर्ण उपाय जो आपने करना चाहिए और तुरंत चालू कर देना चाहिए वो है तिल का तेल या फिर नारियल तेल। रोज़ाना दिन में दो बार, सुबह और शाम, आपने क्या करना चाहिए, लैट्रिन की जगह पर तिल का तेल या फिर नारियल का तेल लगाना चाहिए। इससे लैट्रिन की जगह ड्राई नहीं रहेगी और Bleeding होने के जो चांसेस है वो कम हो जाएंगे। साथ ही आपको ध्यान रखना है, फल, हरी पत्तेदार सब्जियां, फाइबर वाला डाइट आपने ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहिए। आपने कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, कौन सी नहीं खानी चाहिए, इसके ऊपर काफ़ी मेरे व्हिडिओज हैं, इन्हें भी आप ज़रूर देखिए ताकि आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी, आपने क्या करना क्या नहीं करना ये भी समझ में आएगा। ये व्हिडिओ आपको ज़रूर पसंद आया होगा, अपने दोस्तों तक भी इसे ज़रूर शेयर करिए। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।